So hey guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि NPTEL का जो न्यू कोर्सेज लॉन्च किए गए हैं, जो कि ऑलमोस्ट सभी ब्रांच के लिए, उसको आपको कैसे इनरोल करना है और कौन सी डेट तक लास्ट इनरोलमेंट डेट है रखी गई है, उसके बारे में मैं आप लोगों से साथ डिस्कस करूंगा और साथ ही साथ बताऊंगा कि ये जो NPTEL का कोर्सेज है वो आपको सर्टिफिकेट कैसे प्रोवाइड करेगी। तो इन सभी के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और I hope कि आपको भी पता होगा कि आपके सेमेस्टर एग्जाम में भी NPTEL के कोर्सेस आपके कॉलेज में सर्टिफिकेट जमा करने बोले जाते हैं, तो आपको जमा करने होगा, तो आपको इसकी नीड भी होगी। तो बेसिकली मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर देना चाहता हूँ कि ये NPTEL का कोर्सेस अभी लॉन्च कर दिया गया है और कैसे इनरोलमेंट करना है इसकी सभी मैं डिटेल्स आपके सामने बताने की प्रयास करूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो like and share and subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए गाइज, हम सबसे पहले NPTEL course करने के लिए हम सबसे पहले एक swayam ऐप का हेल्प लेंगे, ठीक है। swayam ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर के आप प्ले स्टोर से जाकर के डाउनलोड कर सकते हो, या लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहां से भी आप जाकर के क्रोम से भी डाउनलोड कर सकते हो।
जैसे ही आप swayam ऐप को डाउनलोड करके ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से आपके पास इंटरफेस देखने को मिल जाएंगे। तो इस इंटरफेस अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो सिंपली आप अपना एक आईडी बनाना, मतलब कि एक अपना ईमेल आईडी डालना, ठीक है। वहाँ पे मांगेगा आपसे एक ईमेल आईडी और एक पासवर्ड जनरेट करने बोलेगा, तो आप ईमेल आईडी और पासवर्ड लगा करके आप अपना मतलब कि एक अपना आईडी बना लेना swayam पे, ठीक है। जैसे ही आप बना लोगे तो कुछ इस तरीक़ा से आपके पास इंटरफेस मिल जाएगा। मेरा पहले से ऑलरेडी बना हुआ था तो मेरे कुछ इस तरीक़ा से इंटरफेस आपके पास देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे जैसे कि आप ऊपर में देख पा रहे होंगे कि थ्री लाइनिंग बना हुआ है, ठीक है। तो इस पर मुझे सिंपली क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पे चार पांच ऑप्शन मिल जाएंगे। पहला होम, डैशबोर्ड, माई कोर्सेज और कोर्स कैटलॉग और साइन आउट और अबाउट के बारे में। तो अबाउट के बारे में आपको नहीं जानना चाहिए कि अबाउट के बारे में I hope कि आप पहले से जानते हो कि swayam kya he, NPTEL क्या है, एवरीथिंग I think कि you are already know about that. Okay, so हम सबसे पहले क्या करने वाले हैं, यहाँ पे जो यहाँ पे कोर्स कैटलॉग है इस पर मैं क्लिक कर देने वाला हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो कोर्स कैटलॉग में तो आपके पास कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएंगे। इस इंटरफेस में आपको इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल क्लिक कर देना है। और जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो क्लिक करने के साथ आप देख सकते हो यहाँ पे कि कुछ इस तरीके से एक आपके पास न्यू, अ, कुछ और भी डेस्कटॉप की तरह ओपन हो जाएंगे, जो कि यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट फील्ड के डिफरेंट डिफरेंट इंजीनियरिंग ब्रांच के आपके यहाँ पे कैटेगरी दी हुई है। जैसे कि मेरा मान लीजिए सिविल है तो मैं अभी सिविल का ही दिखा रहा हूँ। फिर आपको वीडियो को और देखिएगा, पूरा दिखेगा तो आपको कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में बताऊँगा। तो सबसे पहले मैं सिविल वाला यहाँ पे क्लिक कर दिया हूँ और मुझे प्लीज़ वेट करने के लिए बोला जा रहा है, तो मैं थोड़ा सा वेट करूँगा।
और वेट करने के बाद से कुछ इस तरीके से आपके पास इंटरफेस खुल जाएंगे। तो यहाँ पे दो चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा। पहला एक अपकमिंग जो कि इनरोलमेंट ओपन लिखा हुआ है, इसका मतलब सिंपल साफ है कि यहाँ पे ये कोर्सेस अभी होने वाले हैं जिसका इनरोलमेंट अभी स्टार्ट कर दिया गया। दूसरा दिखाया गया है कि ऑनगोइंग इनरोलमेंट क्लोज्ड, मतलब कि दूसरा जो है वही दिखाया जा रहा है कि इनरोलमेंट हो चुका है, इसका इनरोलमेंट करने का क्लोज डेट हो चुका है, मतलब क्लोज हो चुका है, ठीक है। तो आप इनरोलमेंट जो है यहाँ पे जिसमें अभी ओपन है इनरोलमेंट, उसमें आप सिविल से रिलेटेड यहाँ पे जितने भी कोर्सेज हैं swayam पे अवेलेबल हैं जो सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेगा वो यहाँ पे NPTEL के थ्रू कराया जा रहा है। तो यहाँ पे सभी कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल है। मैं आपको सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे सेलेक्ट करके देख सकते हो। और आपकी जो चीज़ है, जो आपकी मन इच्छा है, उसको आप यहाँ पे जनरली इनरोल कर सकते हो। कैसे इनरोल करेंगे हम अभी बताएंगे आपको, तो वीडियो को अंत तक प्लीज़ देख के जाना, ठीक है। तो एज ए सिविल इंजीनियरिंग आपको मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि इसमें से जो भी कोर्सेस आपको अच्छे लगते हैं उसको आप इनरोल कर लेना, ठीक है। मैं यहाँ पे स्लाइड करके अच्छा से आपको दिखा देता हूँ और जब आप खोलेंगे अपने मोबाइल में तो और आपको अच्छा से दिखेगा ये सब सारी चीज़ें, ठीक है। तो देखिए जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि एज ए सिविल इंजीनियर आपको कैसे इनरोल करना है, कैसे कैसे क्या करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि डायनामिक स्ट्रक्चर है और बहुत सारे यहाँ पे कोर्सेस है, जैसे इन यहाँ पे इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री है, इन्वायरमेंटल जियो मैकेनिक्स है, ठीक है। तो जैसे कि मान लीजिए कि मैं यहाँ पे कोई सा भी कोर्सेस करने जा रहा हूँ तो आपको इस तरीक़े से इनरोलमेंट करना है। इसके बारे में आपको एक ओवरव्यू देना चाहता हूँ। तो मैं civil as a civil engineer आपसे कहूँगा कि आप फ्लूइड मैकेनिक्स को इनरोल कर लेना, ठीक है। और जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग लेबोरेटरी को भी आप इनरोल कर सकते हो। ये सब कोर्सेज हैं जो कि कोर होते हैं सिविल के लिए, तो ये सब आपको इनरोल करने ही करने चाहिए। तो जैसे कि मान लीजिए कि मैं यहाँ पे जो टेक्निकल इंजीनियरिंग लेबोरेटरी का मैं करना चाहता हूँ यहाँ पे इनरोलमेंट, तो कैसे करना है, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद से प्लीज़ वेट का ऑप्शन आएगा, तो थोड़ा सा वेट कर लेना। और जैसे ही आप वेट करोगे तो कुछ इस तरीके से आपके पास इंटरफेस खुल जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 248 मतलब कि यहाँ पे इनरोलमेंट अभी तक हो चुका है। और यहाँ पे कोर्सेज़ के बारे में आपको पूरा ओवरव्यू दिया जाएगा कि कोर्सेज़ कौन-कौन लोग कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, कौन टीचर आपको पढ़ाएंगे और जो टीचर पढ़ा रहे हैं उस टीचर की क्या बायोग्राफी है, ये सब चीज़ें आपको दिखाए जाएंगे, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये सब चीज़ें यहाँ पे दिखाया गया है। तो लास्ट में आपको यही कहना चाहूँगा कि देखिए आप सबसे पहले और कुछ करें नहीं करें, आप समरी हमेशा पढ़ लिया करें, ठीक है। क्योंकि समरी में आपको सब चीज़ बताया जाता है कि कब से कोर्सेज ये स्टार्ट होगा, कब इसका कोर्सेज समाप्त होगा और कब आपका एग्ज़ाम होगा और कब कैसे आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। और ये सब चीज़ें जो है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे और आप अच्छा से देख लेना अपने जो कोर्स को इनरोल करने वाले हो, ठीक है। और ये कोर्सेज़ के नीचे देखोगे तो यहाँ पे देखा कोर्सेज लेआउट मिलता है। तो कोर्सेज लेआउट में आपको बताया जाता है कि कोर्सेज जो लेआउट है कितने वीक का है, किस वीक में आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और उसके जस्ट नीचे आओगे तो आपको इंस्ट्रक्शन बायो मिल जाएगा, जो कि जो प्रोफेसर आपको पढ़ा रहे होंगे, जो डॉक्टर आपको पढ़ा रहे होंगे उनके बारे में सब कुछ मिल जाएगा। और मेन जो हम बात करें गाइज, वो बात करते हैं हम लोग कोर्स सर्टिफिकेट के बारे में कि कोर्स सर्टिफिकेट आपको कैसे मिलेगा और कब मिलेगा। तो इसका सिंपल रूल होता है कि आप देखिए वीडियो जो लेक्चर होते हैं वो आप फ्री ऑफ कॉस्ट देखते हैं, इनरोलमेंट आप फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं, इसमें कोई आपको चार्जेस नहीं ले जाते हैं। तो कोर्स जो है वो आपको फ्री में ही अवेलेबल करा देते हैं। वो आप पढ़ के नॉलेज के लिए पढ़ना चाहते हो तो आप बिल्कुल पढ़ सकते हो, लेकिन आप यदि सर्टिफिकेट लेना चाहते हो तो आपको एक हज़ार रुपये का फ़ी देना पड़ता है, जो कि रजिस्ट्रेशन करते समय आपको लिया जाएगा, ठीक है। और वो फ़ी आपको मतलब वहीं फ़ी के थ्रू आपको सर्टिफिकेट दिया जाता है, ठीक है। तो सर्टिफिकेट टू गेट सर्टिफिकेट यहाँ पे क्राइटेरिया टू गेट सर्टिफिकेट आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। तो इसका क्राइटेरिया यही होता है कि आपको असाइनमेंट ऑनलाइन ही सबमिट करना पड़ेगा, जिसमें से कि 25% आपको मार्क्स को एग्रीगेट करने पड़ेंगे। उसके बाद से आप जो एग्ज़ाम दोगे वो एक हज़ार रुपये पे करके उसके थ्रू भी आपके मार्क्स जुटेंगे। तो असाइनमेंट और जो फाइनल एग्जाम दोगे वो दोनों मार्क्स जुट करके ही आपके सर्टिफिकेट बनेंगे, ठीक है। तो यदि इनरोल करना चाहते हो तो नीचे में जो ऑप्शन दिया हुआ था ज्वाइन को, उस पर क्लिक करके क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे प्रोफाइल आपका खुल जाएगा। अगर आप पहले से कोई सा भी कोर्स इनरोल किए होंगे तो आपको अपडेट प्रोफाइल का ऑप्शन आएगा, अगर नहीं किए होंगे तो आपको नया से सब कुछ भरना पड़ेगा। तो मैंने पहले से बहुत सारे कोर्सेज इनरोल किए थे, तो यहाँ पे मेरा सब कुछ ऑटोमेटिक ले चुका है। बस मुझे यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना, आप अपने अनुसार इसको भर लेना गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद से फिर से ये एजुकेशनल डिटेल्स आपसे पूछेगा। तो एजुकेशनल डिटेल्स में आप जो भी कर रहे हो, जैसे हो वैसे आप सब कुछ भर सकते हो, इतना तो मुझे समझाने की जरूरत है नहीं क्योंकि आप सब कुछ समझते ही हो। तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया हूँ और जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो ये कंफर्म मेरा हो जाएगा कि मैं इसमें ज्वाइन हो जाऊँगा, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर प्लीज़ वेट है। तो मैं थोड़ा सा वेट करने के बाद से देखिए how does an N T P L online courses, यानी कि आप कैसे एन टी पी एल कोर्सेज को कर सकते हो, इसके बारे में यहाँ पे फुल डिटेल्स आपको दिया जाता है। तो आप चाहे तो एक ओवरव्यू ले सकते हैं कि आपको कैसे कोर्सेज़ को इनरोल करना है, ठीक है। कोर्सेज़ को इनरोल करने के बाद से देखिए जहाँ पे ज्वाइन का ऑप्शन आ रहा था वहाँ पे टू गो टू कोर्सेज करके ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनरोल कर सकते हो गाइस। तो I hope कि ये सब चीज़ें आपको पता चल गया। फिर से मैं यहाँ पे जो है यहाँ पे होम पेज पे कोर्स कैटलॉग पे आ सकता हूँ, ठीक है। और कोर्स कैटलॉग में आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो अपकमिंग है सिविल के लिए वो सब चीज़ें यहाँ पे आ चुकी हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक माई कोर्सेज का ऑप्शन आता है जो थ्री डॉट ऊपर में है, यहाँ पे क्लिक करके तो माई कोर्सेज में आप देख सकते हो कि जो भी मैंने कोर्स अभी इनरोल किए हैं वो चीज़ आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो टेक्नि ये जो जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग लेबोरेटरी के लिए किया था वो आपको अभी स्क्रीन पे दिख पा रहा होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। ये जो जो भी आ रहा है ये मैंने पहले से इनरोल किया था तो ये आ रहा है। तो I hope कि किस तरीके से आपको इनरोल करना है ये सभी जानकारी आपको मिल चुका होगा। तो गाइज I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा, प्लीज़ यार शेयर ज़रूर कर देना। तो अब देखिए मैंने आपको सिविल के लिए बता दिया। अगर मान लीजिए आपका कोई और भी ब्रांच है तो आप कोर्स डिटेल्स में जा करके फिर से आपका जो भी ब्रांच है उसके अनुसार चूज कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए कि मैं अभी जो चूज कर रहा हूँ वो मैकेनिकल के लिए चूज करता हूँ, तो मैकेनिकल वाले के लिए मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दिखा देना चाहता हूँ। तो जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग पर आप क्लिक करोगे तो आपके पास जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएंगे। देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएंगे और आने के बाद से आप अपना जो भी कोचेस, कोर्सेज परचेज करना चाहते हो वो यहाँ पे मैं यहाँ पे स्लाइड कर दे रहा हूँ, उसमें से आप पिकअप करके आप अपना कर सकते हो। तो I hope कि गाइज मैंने सब कुछ आपको डिटेल्स में बता दिया है, बट स्टिल आपको कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी क्वेरी आती है, कोई भी क्वेश्चन होती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, मैं आपको बिल्कुल बता दूंगा। ठीक है, मैं आ चुका हूँ यहाँ पे बैक, और बैक आने के बाद से जो भी कोर्सेस आप परचेज़ किए हो या जो भी कोर्सेस परचेज करने के बाद से आप कंप्लीट कर चुके हो उस सेशन को आप यहाँ पे देख सकते हो।
गाइस फाइनली
तो गाइज़ मैंने यहाँ पे जो कुछ बता दिया, I hope कि आपको ये सभी चीज़ें समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।